राधे राधे। आशा करती हूँ कि आप सभी लोग खुश होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आज मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ करवा चौथ की पूजन सामग्री। आप सभी लोगों को करवा चौथ की हार्दिक शुभकामनाएं। करवा माता की जय हो। करवा चौथ के जो कोई भी व्रत करते हैं, उन गृहिणियों के लिए, उन सौभाग्यवती स्त्रियों के लिए यह व्रत अत्यंत महत्व रखता है, क्योंकि यह व्रत सौभाग्य से जुड़ा होने के कारण सभी स्त्रियां बड़े ही भाव से, उत्साह से इस व्रत को धारण करती हैं। करवा चौथ के व्रत में जो पूजन सामग्री लगती है, बहुत छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं, वह सारी जानकारी, उन पूजन सामग्री की संपूर्ण जानकारी आप लोगों को मैं अपने वीडियो के द्वारा देने जा रही हूँ। कृपया मेरे वीडियो में अंत तक बने रहें। देखिए, सबसे पहले ज़रूरत होती है कैलेंडर की। बहुत लोग खुद से चौथ माता बनाते हैं। जो चौथ माता बनाया जाता है उसे वर कहते हैं। चौथ माता बनाया जाता है चावल के, जो चावल होता है उसे भिगो, पानी में भिगो करके रख देते हैं, फिर उसको पीसते हैं। पीसने से ये चौठारी बनती है, इसे चावल का चौरीठा कहते हैं। यह बनाया जाता है। उसमें थोड़ा सा हल्दी मिला लेते हैं और उससे घर के आंगन के फर्श पर या छत के फर्श पर एक बनाया जाता है चौकोर। चौरीठा से करवा बना लिया जाता है। यह अपने अपनी सुविधा के अनुसार किया जाता है। आजकल सभी लोग कैलेंडर ही इस्तेमाल करते हैं। दो करवा चाहिए होता है, एक गणेश जी के लिए और एक स्वयं के लिए। बहुत लोग जो गणेश जी का करवा रखते हैं वह मिट्टी का रखते हैं और जो स्वयं का करवा रखते हैं वह पीतल का रखते हैं। बहुत लोग दोनों ही मिट्टी का करवा रखते हैं। ये अपने तथा अनुसार, अपने अपने व्यवस्था के अनुसार रखा जाता है। करवा के ऊपर ढकने के लिए दो ढक्कन होते हैं जो कि मिट्टी के होते हैं। उसके ऊपर एक दीपक जलाने के लिए मिट्टी की दियाली होती है। इसके बाद में बहुत लोग कलश बनाते हैं, तो कलश बनाने के लिए आम का पल्लव रखते हैं, एक कलश रखते हैं, जल भरने के लिए जल रखते हैं। कलश की स्थापना करते हैं बहुत लोग। बहुत लोग कलश की स्थापना नहीं करते हैं। गौर गणेश रखा जाता है। यदि आपके पास में किसी धातु के गौर गणेश हो तो आप वही गणेश, गौर गणेश ही रख लें। और बहुत लोग फिर हल्दी या फिर सुपारी से गौर गणेश बना लेते हैं। अक्षत, चुनरी, कलावा, कपूर, जनेऊ, करवा भरने के लिए सामग्री चाहिए होती है, जो कि आपकी रीति के अनुसार जैसा होता है वैसा भरें। बहुत लोगों के यहाँ चावल के आटे की पिन्नी बनती है, उसे भरा, उससे करवे को में डाला जाता है। चावल के आटे की पिन्नी बना करके करवे में डाला जाता है। बहुत लोगों के यहाँ चूड़ा डाला जाता है, मिठाई डाली जाती है, ड्राई फ्रूट्स डाले जाते हैं। यह अपने अपने क्षेत्र के अनुसार भरा जाता है। तो ये क्या भरा जाता है वह आप अपने अनुसार कर लीजिएगा। करवा भरने के लिए हो गया। और माचिस है, करवा माता को उड़ाने के लिए एक चुनरी रखें, एक लोटे में जल अलग से रखें आचमन के लिए, घी दीपक जलाने के लिए, दीपक, रुई की बाती, सिंदूर का किया, चावल, चंदन, श्रृंगार का सामान जिसमें कि साड़ी, कंघी, चूड़ी, बिंदी जितनी चीजें होती हैं वह सारा सामान। और स्वयं में स्वयं का भी श्रृंगार करना चाहिए, पूरी श्रृंगार करनी चाहिए, जिसमें कि हाथों में मेहंदी लगाएं, पैरों में महावर लगाएं और एक दुल्हन की तरह अपना श्रृंगार करना चाहिए। जैसे माथे पे मांग टीका, नाक में नथ, गले में हार हो, हाथों में अंगूठी हो, पैर में पौजेब हो, नई चूड़ी पहने। लेकिन ये जरूरी नहीं है कि करवा चौथ पर आप नई साड़ी ही पहने। आपके चढ़ावे में, शादी के समय में जो चढ़ावे में साड़ी आती है वह भारी साड़ी होती है। उन भारी साड़ियों में से कोई एक साड़ी पहने जो कि बहुत ही सुंदर और शुभ होता है। वह शगुन की साड़ी होती है, वह शुभ होता है, इसलिए उस साड़ी को जरूर पहनना चाहिए। करवा चौथ पे या बरगदाही की पूजा कर रहे हो तो उस पर इस चीज को, इस चीज का ध्यान रखना चाहिए। जिनका पीरियड आ जाए उसी दिन तो उन्हें यह पूजा नहीं करनी चाहिए। आप अपने घर में किसी को बुला करके पूजा करवा लें, या किस कोई अपने घर में पूजा कर रहा है तो आप उनके घर में जाकर के पूजा में शामिल हो जाएं और वह आपके लिए गौर से सुहाग निकाल करके सिंदूर रख देंगी। जब आप साफ हो जाए तो उस सिंदूर को अपने सिंदूर के डिब्बे में डाल करके उससे सुहाग ले लें। यह किया जाता है, इसका नियम यह है। ये नहीं है कि हम पूजा करेंगे और पूजा बस दूर से देखते हैं, पूजा में सम्मिलित नहीं हुआ जाता है। भोग लगाने के लिए फल और मिठाई ले लें और इस तरीके से अपने अपने क्षेत्र के अनुसार पूजा करें। यह मैंने आपको करवा चौथ की पूजन सामग्री बताई है। अब मैं आप लोगों को पूजन करने का विधान बताती हूँ। कलश के ऊपर जो ढक्कन रखा जाता है, मिट्टी का ही ढक्कन रखा जाता है, उस पर रखने के लिए चावल या गेहूं रखें। बहुत लोग चावल रखते हैं और जब पूजन हो जाता है तो चावल को उठा करके चिड़िया को दाने के लिए डाल देते हैं।
बहुत लोग उस ढक्कन के ऊपर पूड़ी रखते हैं और बतासा रखते हैं। यह अपने क्षेत्र के अनुसार होता है। पूड़ी के ऊपर या चावल के ऊपर दीपक जलाया जाता है, मिट्टी का एक दीपक जलाया जाता है, दोनों ही कलश के ऊपर। सीख चाहिए होता है करवा के अंदर डालने के लिए, सीख की जरूरत होती है, तो 5 या 7 सीख लगती हैं। सीख अच्छी होनी चाहिए, टेढ़ी मेढ़ी ना हो, टूटी ना हो। जो कुशा की सीख होती है वह सीख साफ सुथरी हो और लंबी सी हो, टूटी हुई ना हो, टेढ़ी मेढ़ी ना हो, इस बात का ध्यान रखें। बैठने के लिए आसनी हो या चादर हो, फूल जरूर ले लें, फूल रख लें। और जिनके घर में कलश की स्थापना की जाती है वह कलश का सामान भी रख लें, जैसे कि एक लोटे में जल रखें और कंठ तक मौली बांध लें, उस पर स्वास्तिक बनाएं, फिर उसके ऊपर आम का पल्लव रखें, कटोरी में एक कटोरी भर करके चावल रखें। बहुत लोग उसके ऊपर कोई फल रख देते हैं कटोरी के ऊपर, बहुत लोग दीपक जला देते हैं। यह अपने क्षेत्र के अनुसार है। इस प्रकार से कलश भी बहुत लोग तैयार करते हैं, बहुत लोग कलश नहीं रखते हैं। चंद्रमा को जल देने के लिए एक लोटे में जल रखें, एक छोटा सा पात्र में जल भी रखें आचमन करने के लिए। फूल रखें, अक्षत रखें, रोली रखें, चंदन रखें, सब एक थाली में लगा करके रखना होता है। कपूर की आरती है, बहुत लोग कपूर की आरती करते हैं तो कपूर रखें, लौंग रखें, एक थाली में सारी वस्तुओं को लगा करके रख लेना चाहिए। कृपया मेरे चैनल को सपोर्ट करें, मुझे सपोर्ट करें। बड़ी मेहनत से, बहुत उम्मीद से वीडियो को बना करके डालती हूँ, लेकिन जब कोई लाइक नहीं आता है, कमेंट नहीं आता है तो बड़ा ही दुख होता है। कृपया मुझे सपोर्ट करें। बिना आप लोगों के सपोर्ट के मेरा यह चैनल आगे नहीं बढ़ सकता है। इसलिए मेरी विनती है आप लोगों से, प्रार्थना है आप लोगों से, कृपया मुझे सपोर्ट करें। मैं अपने इस गुरु कृपा चैनल पर आप लोगों को करवा चौथ की कथा सुना रही हूँ, कार्तिक महात्म्य की कथा सुना रही हूँ, पूरे एक महीने की कथा सुना रही हूँ, सोमवार व्रत की कथा, बृहस्पतिवार की व्रत कथा इसे भी सुना रही हूँ, एकादशी की कथा सुनाती हूँ, प्रदोष व्रत की कथा सुनाती हूँ। कृपया सारी कथाओं को अवश्य ही सुनें। मेरा चैनल बहुत बड़ा नहीं है, बहुत ही छोटा चैनल है, नया चैनल है, बहुत मेहनत पड़ती है। बहुत मेहनत के बाद जब कोई रिस्पॉन्स नहीं आता है तब बहुत दुखी हो जाती हूँ, परेशान सी हो जाती हूँ। कृपया मुझे सपोर्ट करें। मेरी वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन जरूर दबा दें। इसमें आपका कुछ नहीं बिगड़ेगा। बेल आइकन जरूर दबा दें, लाइक जरूर कर दें। धन्यवाद।